अगर आप भी अपने घर पर अजवाइन के पौधे को लगाना चाहते हैं तो कैसे आप अजवाइन के पौधे को Cutting से लगा सकते हैं अपने घर पे, उससे जुड़ी हुई जानकारी मैं आपको इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, मेरे पास यहाँ पे गमले के अंदर मैंने अपना अजवाइन का प्लांट लगाया हुआ है, जिसको मैंने गर्मियों के सीज़न में अपने यहाँ पे Cutting से लगाया था। तो आज मैं आपको Cutting से कैसे आपको अजवाइन का प्लांट लगाना है उसके बारे में ही जानकारी देने वाला हूँ। सबसे पहले हमें सिलेक्शन करना है यहाँ पे Cutting का। तो Cutting का जो साइज़ रखना है हमें अपना रखना है तीन से चार इंच का हमें साइज़ रखना है। और Cutting देखिए आप ऊपर से ही लीजिए, यानी ऊपर जो ब्रांच है उसको आपको कट करना है तीन से चार इंच। तो यहाँ पे मैं देखिए दो से तीन ब्रांच को कट कर लेता हूँ अपनी Cutting के लिए। और Cutting का साइज़ जो मैं यहाँ पे रख रहा हूँ तीन से चार इंच का है मैं साइज़ रख रहा हूँ। अब साथ में देखिए इन Cutting को लगाने के लिए हमने क्या Potting Mix रखा है। तो देखिए आप अजवाइन के प्लांट की Cutting सिंपल गार्डन सोइल के अंदर भी लगा सकते हैं। इससे कोई लिए कोई आपको एक्स्ट्रा Potting Mix बनाने के लिए ज़रूरत नहीं है। सिंपल गार्डन सोइल के अंदर आप इसको ईजिली लगा सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो मैंने अपना सोइल लिया है वो सिंपल गार्डन सोइल है हमारा, और इसके अंदर ही मैं अपनी Cutting को लगाने वाला हूँ। तो देखिए Cutting को सिंपल मुझे अपने सोइल के अंदर यहाँ पे लगा देना है, सिर्फ एक छोटा सा छेद करना है और अपनी Cutting को प्लेस कर देना है। और साथ ही अजवाइन की Cutting को लगाने के लिए हमें कोई एक्स्ट्रा चीज़ यहाँ पे नहीं लेनी है, इसे हमें हार्मोन पाउडर नहीं लेना है एक्स्ट्रा। जैसे आप जिसको Cutting को प्लेस करें तो इसमें सिंपल हमें Cutting को लगा देना है, अपनी Cutting को कट करना है और सिंपल मिट्टी के अंदर एक छेद बना के, यानी जो हमारी सोइल है जो भी अपने Potting Mix बनाया है उसमें छेद करके हमें अपनी Cutting को प्लेस कर देना है। Cutting को प्लेस करने के बाद अच्छे से हमें Cutting को मिट्टी से कवर कर देना है और इसमें कर देनी है थोड़ी हल्की वाटरिंग। तो देखिए अभी सर्दी का समय में मैं Cutting को लगा रहा हूँ, तो इसमें जो मेरे सोइल के अंदर पहले से मेरी सोइल यहाँ पे थोड़ी वेट है, यानी सोइल के अंदर हमारी नमी बनी हुई है, तो इसमें मैं पानी नहीं दे रहा हूँ। अगर आपकी सोइल थोड़ी ड्राई है तो थोड़ा हल्का पानी दे दीजिए। और फिर इस Cutting को आपको ऐसी जगह प्लेस करना है जहाँ पे डायरेक्ट सनलाइट नहीं आती हो, यानी सनलाइट अगर आ भी रही है तो आपकी एक से दो घंटे के लिए सनलाइट आए, उसके बाद उस पर छाया रहे, ऐसी जगह में इसको प्लेस कर देना है। प्लेस करने के बाद अब आपको इस Cutting का रिजल्ट 10 दिन के अंदर मिल जाएगा। 10 दिन के अंदर हमारी Cutting के अंदर रूट्स निकलनी स्टार्ट हो जाएगी और नई लीफ भी बननी स्टार्ट हो जाएगी, जिसको आप 20 दिन बाद किसी दूसरे गमले के अंदर प्लेस कर सकते हैं या फिर डायरेक्ट भी आप Cutting को सीधा गमले के अंदर भी लगा सकते हैं। तो इस सिंपल तरीका का यूज करके आप Ajwain Plant की Cutting को घर पर आसानी से लगा सकते हैं।
तो बस अब हमें अपनी Cutting को शेडेड एरिया में रख देना है और अब मैं आपको इनका रिजल्ट दिखा देता हूँ। तो देखिए दोस्तों, आज अजवाइन की Cutting को लगे ऊपर दस दिन हो चुके हैं। दस दिन की अपडेट आप देख रहे हैं, Cutting में यहाँ पे सक्सेस हो चुकी है और Cutting का रिजल्ट आप देख ही रहे हैं। देखिए यहाँ पे लीव्स हमारी निकलना स्टार्ट हो चुकी हैं। तो इस तरीके से आप अजवाइन के प्लांट की Cutting को ग्रो कर सकते हैं दस दिन के अंदर।